स्वागत है आपका chemical branch में। आज का टॉपिक है gas absorption equipment, packed column या फिर आप कह सकते हो packed tower. आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं इसका introduction, इसकी Working Process और इसके advantage और disadvantage, और साथ ही साथ मैं आपके साथ अपने Notes भी शेयर करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले जान लेते हैं कि Packed Column क्या होता है। Packed Column वो इक्विपमेंट है जिसका यूज़ Gas Absorption operation के लिए किया जाता है। इस इक्विपमेंट में कॉलम को अंदर से पैकिंग रिंग के द्वारा भर दिया जाता है, जिसे पैकिंग मेथड कहा जाता है। इसलिए ये इक्विपमेंट Packed Column कहलाता है, जिसे packed tower भी कहते हैं। अब मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि बुक में इसके बारे में क्या लिखा है। आप चाहो तो बुक में से पढ़कर भी खुद इस टॉपिक को तैयार कर सकते हो, या फिर आप इस वीडियो को पूरा देख लो, आज आपका ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ तक लिखा गया है Packed Column के बारे में, और ये इसके advantage और disadvantage है। आप वीडियो को पॉज करके बुक का स्क्रीनशॉट ले सकते हो, और नीचे कुछ मेन पॉइंट है, आप इन पॉइंटों को भी नोट कर सकते हो। बुक में जो भी लिखा है उसको अब हम प्रैक्टिकली डायग्राम के द्वारा समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले बात कर लेते हैं डायग्राम की। ध्यान से देखो, इसको कहते हैं कॉलम या फिर आप कह सकते हो टावर, और इस कॉलम को हम अंदर से पैकिंग रिंग के द्वारा भर देते हैं, इसलिए इसका नाम packed tower या फिर आप कह सकते हो Packed Column रखा गया है। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर लिक्विड और गैस का कांटेक्ट होता है, फिर होती है सेपरेशन की प्रोसेस, फिर मास का ट्रांसफ़र होता है, और ऊपर से आता है लिक्विड, और लिक्विड आता है डिस्ट्रीब्यूटर के द्वारा। इसका काम होता है लिक्विड को पैकिंग रिंग में अच्छे से फैलाना, और इसको कहते हैं परफोरेटेड सपोर्ट प्लेट। इसका काम होता है पैकिंग रिंग को सपोर्ट करना, और नीचे से आती है गैस। तो पहला पॉइंट यह है कि Packed Column का इस्तेमाल Gas Absorption operation के लिए किया जाता है, जहां पर लिक्विड फिल्म के फॉर्म में फैलती है और गैस कंटिन्यूसली फ्लो करती है। फिल्म की फॉर्म का मतलब होता है पतली सी परत। जब लिक्विड किसी भी सरफेस में अच्छे से फैल जाता है और उसके बाद फ्लो करता है तो उसको लिक्विड की फिल्म फॉर्म कहते हैं। ध्यान से देखो, जब लिक्विड ऊपर से रिंग में गिरेगा तो पहले लिक्विड फैल जाएगा अच्छे से, तो इसको कहेंगे लिक्विड की फिल्म। फिर लिक्विड फ्लो करता है नीचे की ओर, और, और जो गैस होती है वो कंटिन्यूसली फ्लो करती है ऊपर की ओर।
और दूसरा पॉइंट ये है कि इसमें लिक्विड और गैस काउंटर करंट फैशन में फ्लो करती है और एक दूसरे के कांटेक्ट में आती है। काउंटर करंट का मतलब होता है एक दूसरे के विपरीत या फिर आप कह सकते हो अपोजिट। ध्यान से देखो, लिक्विड आता है ऊपर से, गैस आती है नीचे से, दोनों की दिशा एक दूसरे के विपरीत है, तो ये इसी दिशा में फ्लो करते हैं और एक दूसरे से मिलते हैं, तो इसको कहते हैं काउंटर करंट फ्लो। और तीसरा पॉइंट ये है कि Packed Column का जो आकार होता है वो होता है वर्टिकल सिलेंड्रिकल सेल जैसा, जो बना होता है मेटल से, प्लास्टिक से, सेरामिक इत्यादि से मिलकर, और इसको हम अंदर से पैकिंग रिंग के द्वारा भर देते हैं। यहाँ पर क्या होता है, लिक्विड और गैस के कांटेक्ट के लिए इंटरफेशियल एरिया जो होता है वो बढ़ जाता है, जिसकी वजह से मास का ट्रांसफ़र अच्छे से होता है। और चौथा पॉइंट यह है, इसमें मास का ट्रांसफ़र गैस फेस से लिक्विड फेस में होता है। फेस का मतलब होता है अवस्था। ध्यान से देखो, ऊपर से आता है लिक्विड, नीचे से आती है गैस, तो गैस कंपोनेंट लिक्विड में घुल जाता है। पहले कंपोनेंट गैस की फेस में था, जैसे ही वो लिक्विड में घुला तो वो गैस से लिक्विड के फेस में बदल जाता है और नीचे आ जाता है। और पांचवा पॉइंट ये है कि पैकिंग रिंग की सपोर्ट के लिए हम परफोरेटेड सपोर्ट प्लेट का इस्तेमाल करते हैं। इसके द्वारा पैकिंग रिंग को सपोर्ट किया जाता है और इसके नीचे वाले स्पेस में स्पेस में जो गैस होती है वो अंदर आती है और उसको फैलने के लिए फ्री स्पेस मिल जाता है। इसका रेसिस्टेंस बहुत ही कम होता है। कहने का मतलब यह है कि ये गैस के फ्लो में प्रतिरोध उत्पन्न नहीं करता। और जो लिक्विड होता है वो आता है टॉप से, जिसको हम लिक्विड डिस्ट्रीब्यूटर के द्वारा स्प्रे कराते हैं। ये लिक्विड को ऐसे स्प्रे करता है कि लिक्विड पैकिंग रिंग की सरफेस को अच्छे से गीला कर देता है। और छठा पॉइंट यह है कि Packed Column में लिक्विड का फ्लो रेट सुफिशिएंट होना चाहिए, जिसके द्वारा लिक्विड पूरी रिंग को आसानी से और अच्छे से गीला कर सके। ध्यान दो, लिक्विड का फ्लो रेट ऐसा होना चाहिए कि लिक्विड पूरे रिंग को आसानी से और अच्छे तरह से भिगा दे, मतलब गीला कर दे। उससे क्या होगा, उससे लिक्विड और गैस का जो कांटेक्ट होगा वो बहुत अच्छे से होगा और फिर उसके द्वारा मास का ट्रांसफ़र भी अच्छे से होगा। और सातवां पॉइंट ये है कि Packed Column में जो गैस मिक्सचर होती है, जब वो कॉलम के बॉटम में होती है तो उसमें सल्यूट गैस कंपोनेंट की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन जैसे जैसे गैस मिक्सचर टॉप में जाता है तो गैस मिक्सचर में सल्यूट गैस कंपोनेंट की मात्रा कम हो जाती है, क्योंकि सल्यूट गैस कंपोनेंट लिक्विड में डिजॉल्व हो जाता है, मतलब घुल जाता है। और आठवां और आखिरी पॉइंट यह है कि Packed Column में जो लिक्विड होता है वो कॉलम के ऊपर से आता है और नीचे से निकल जाता है, और जो गैस होती है वो कॉलम के नीचे से अंदर जाती है और ऊपर से बाहर निकल जाती है। चलिए अब जान लेते हैं इसकी Working Process.
एक बात जान लो, गैस एब्जॉर्प्शन में हम जिस भी लिक्विड का इस्तेमाल करते हैं उसको सॉल्वेंट कहते हैं, या फिर आप कह सकते हो लिक्विड सॉल्वेंट। और गैस मिक्सचर में जो गैस कंपोनेंट लिक्विड में सॉल्युबल होता है उसको हम सल्यूट गैस कहते हैं। सबसे पहले हम लिक्विड को ऊपर से डिस्ट्रीब्यूटर के द्वारा पैकिंग रिंग में स्प्रे कराते हैं और नीचे से हम गैस मिक्सचर को ऊपर भेजते हैं। फिर क्या होता है, गैस मिक्सचर में जो गैस कंपोनेंट लिक्विड में सॉल्युबल होता है वो लिक्विड में घुल जाता है और लिक्विड की फॉर्म में नीचे आ जाता है, और जो गैस इनसॉल्युबल होती है वो ऊपर निकल जाती है। तो ध्यान देना, जो लिक्विड हमको नीचे प्राप्त होता है उसको हम स्ट्रॉन्ग लिक्वर कहते हैं और जो गैस ऊपर निकल जाती है उसको हम डाइल्यूट गैस या फिर लीन गैस कहते हैं। ये थी Working Process. चलिए अब जान लेते हैं Packed Column के advantage. पहला advantage ये है कि इसका स्ट्रक्चर मिनिमम होता है। मिनिमम स्ट्रक्चर का मतलब ये नहीं कि इसका आकार छोटा होता है, इसका आकार होता बहुत बड़ा है, लेकिन इसको बनाने में ज़्यादा इक्विपमेंट पार्ट्स का इस्तेमाल नहीं किया जाता, इसलिए कहा जाता है कि इसका स्ट्रक्चर मिनिमम होता है। और दूसरा advantage यह है कि इसमें प्रेशर ड्रॉप बहुत ही कम होता है। कहने का मतलब यह है कि जब लिक्विड और गैस का कांटेक्ट होता है तो उस समय प्रेशर रिड्यूसिंग या फिर आप कह सकते हो प्रेशर ड्रॉप बहुत ही कम होता है, जिसकी वजह से लिक्विड और गैस का कांटेक्ट बहुत अच्छे से होता है और चैनलिंग की प्रॉब्लम नहीं होती। और तीसरा advantage यह है कि इसमें लिक्विड होल्डअप बहुत कम होता है। कहने का मतलब यह है कि जब लिक्विड फ्लो करता है तो वो छोटी-छोटी रिंग्स में ज़्यादा रुकता नहीं है। और चौथा advantage यह है कि Packed Column जो होता है वो कोरिसिव और टेंट फॉर्म करने वाले लिक्विड को आसानी से हैंडल कर लेता है। कोरिसिव मतलब होता है ऐसा लिक्विड जो जंग उत्पन्न करता है, और टेंट फॉर्म का मतलब होता है ऐसा लिक्विड जो झाग बनाता है। तो जो Packed Column होता है वो इन दोनों लिक्विड को बड़े ही आसानी से हैंडल कर लेता है। और पांचवा advantage यह है कि इसमें लो इनिशियल इन्वेस्टमेंट होता है। कहने का मतलब यह है कि Packed Column ऑपरेशन में शुरुआत में जो लागत आती है, मतलब जो खर्चा आता है, वो कम आता है। चलिए अब जान लेते हैं Packed Column के disadvantage. पहला disadvantage यह है कि यह थोड़ा सा इनफ्लेक्सिबल है। कहने का मतलब यह है कि Packed Column को ऑपरेट करने में थोड़ी सी समस्या होती है। और दूसरा disadvantage यह है कि लिक्विड या फिर वेपर के लिए हम Packed Column को एक समान रूप से ऑपरेट नहीं कर सकते। कहने का मतलब यह है कि हर एक सेक्शन में जो प्रोसेस होती है वो अलग-अलग होती है। ध्यान से देखो, मान लेते हैं ये कोई सेक्शन है, इस सेक्शन में मास का ट्रांसफ़र हो रहा है, तो ज़रूरी नहीं है कि उतना ही मास का ट्रांसफ़र नीचे वाले सेक्शन में होगा, दोनों ही सेक्शन में मास का ट्रांसफ़र अलग-अलग होगा। तो हम कह सकते हैं कि Packed Column को हम एक समान रूप से ऑपरेट नहीं कर सकते।
और तीसरा disadvantage यह है कि Packed Column में लिक्विड के डिस्ट्रीब्यूशन में हमको दिक्कत हो सकती है। ध्यान से देखो, जब हम डिस्ट्रीब्यूटर के द्वारा लिक्विड को रिंग में फैलाते हैं तो लिक्विड रिंग में ऊपर तो आसानी से फैल जाता है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि नीचे भी वो आसानी से फैल जाए। क्या पता नीचे वो धार के रूप में गिर रहा हो, तो Packed Column में लिक्विड डिस्ट्रीब्यूशन में दिक्कत हो सकती है। और चौथा disadvantage यह है कि Packed Column में हम ऐसे गंदे लिक्विड का इस्तेमाल नहीं कर सकते जिसमें झाग बनने के साथ साथ सेडिमेंटेशन की प्रोसेस होती हो। आपको पता है जब गंदे लिक्विड में सेडिमेंटेशन की प्रोसेस होती है तो जो भी गंदगी होती है वो बॉटम में बैठ जाती है, तो ऐसे लिक्विड को Packed Column हैंडल नहीं कर सकता। और पांचवा disadvantage यह है कि Packed Column का इस्तेमाल हम उस सिचुएशन में नहीं कर सकते जहां पर प्रोसेस के दौरान तापमान में बहुत ज़्यादा परिवर्तन होता हो। अगर हमको पता है कि कोई गैस कंपोनेंट अगर लिक्विड में घुलता है तो यहाँ पर तापमान में परिवर्तन बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो हम Packed Column का इस्तेमाल नहीं करेंगे। एक ज़रूरी बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो हम पैकिंग करते हैं उसमें हम कई सारी छोटी-छोटी रिंग को कॉलम के अंदर भर देते हैं और ये छोटी-छोटी जो रिंग होती हैं ये बनी होती है मेटल से या फिर प्लास्टिक से, और इनका साइज़ हो सकता है छः एम एम से लेकर पिछहत्तर एम एम तक। और यह है मेरे Notes, इसमें Packed Column के बारे में सब कुछ लिखा है। आप वीडियो को पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और इसी के साथ आज का टॉपिक यहीं पर ख़त्म हुआ। नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे पैकिंग रिंग के बारे में। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।